प्यारे बच्चों, डिस्कस करने वाले हैं हम भारत की प्रमुख झीलों के बारे में, important lakes of india. देखिए, भारत में तो अलग-अलग प्रकार की लेक्स पाई जाती हैं। ज़्यादातर जो लेक्स पाई जाती हैं वो परमानेंट हैं, मतलब पूरा वर्ष इसमें पानी भरा रहता है। और कुछ सीजनल लेक्स पाई जाती हैं जो रेनी सीज़न में ही जिसमें पानी पाया जाता है और गर्मियों में वो सूख जाता है। अभी हम स्टेट वाइज कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट झीलें हैं वो तो पढ़ेंगे। उन झीलों को डिस्कस करते समय उनके मैं क्लासिफिकेशन, उनके टाइप्स मैं आपको बताऊंगा। वहाँ पर आपको कंफ्यूजन ना हो तो उनके टाइप्स को मैं पहले ही डिस्कस कर देता हूँ कि किस किस टाइप की भारत में झीलें पाई जाती हैं। जैसे फ्रेश वाटर लेक, मतलब जो मीठे पानी की झीलें होती हैं, मतलब उन झीलों का पानी पीने योग्य होता है। बारिश का पानी के कारण ज़्यादातर वो झीलों का निर्माण होता है। दूसरा साल्ट वाटर लेक, जिनका पानी नमकीन होता है, सेलाइन वाटर जिनका होता है, वो साल्ट वाटर लेक्स होती हैं। ऐसे ही और क्लासिफिकेशन है नेचुरल लेक्स और आर्टिफिशियल लेक्स। नेचुरल लेक्स ऐसी लेक्स हैं जो नेचुरल प्रोसेस से बनती हैं, जैसे प्लेटो के मूवमेंट से टेक्टोनिक एक्टिविटी जब होती है उसके कारण जब ज़मीन का हिस्सा नीचे धंस जाता है और समय समय पर उस पर पानी भर जाता है, तो इस प्रकार की जो झीलें बनती हैं वो नेचुरल लेक्स कहलाती हैं। आर्टिफिशियल लेक्स क्या होती हैं? ये मैन मेड लेक्स होती हैं, ह्यूमन के द्वारा बनाई जाती हैं। जैसे किसी नदी के ऊपर डैम बना दिया गया तो डैम के पीछे उस नदी का पानी जो इकट्ठा होता है वो झील के रूप में बन जाता है। इस प्रकार की झीलें को आर्टिफिशियल लेक्स कहा जाता है। और ऐसे ही लैगून लेक्स हैं। लैगून लेक्स हमेशा याद रखिए समुद्र के किनारे ही बनेंगी। क्यों? क्योंकि इनमें समुद्र का ही पानी होता है। देखिए, समुद्र के किनारे जो तट वाला इलाका है, इस इलाके में जहाँ जहाँ गड्ढे होंगे वहाँ समुद्र का पानी इकट्ठा हो जाएगा और समुद्र की लहरों के द्वारा जो अवसाद इकट्ठा कर दिए जाएंगे इनके किनारे, तो आप ऐसा प्रतीत आपको होगा कि ये जो पानी गड्ढों में इकट्ठा हुआ है ना, वो तो एक झील के रूप में बन गया है जो समुद्र से अलग हो गया है। तो समुद्र का ही पानी, ऐसा प्रतीत होगा ये समुद्र से अलग हो गया है इन अवसाद के कारण। तो इस प्रकार की झीलों को लैगून लेक्स कहते हैं। इनका पानी भी खारा होता है क्योंकि समुद्र का पानी है। कंप्लीट वर्ल्ड ज्योग्राफी का कोर्स अगर आप सीक्वेंस देखना चाह रहे हैं तो अभी डाउनलोड कीजिए SHRI ADDA application, वहाँ पर ये कोर्स अवेलेबल है। अभी मात्र प्राइस 179 में ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का कोर्स आपको मिल जाएगा विद 3D animation. इसके अलावा ऑक्सबो लेक बहुत इंपॉर्टेंट है, गोखुर लेक से इसे बोलते हैं हिंदी में।
जब नदी देखिए मैदानी क्षेत्र में बहती है ना, तो बहुत समय बीतने के बाद नदी सांप की तरह बेंड होती जाती है और ये जो बेंडिंग प्रक्रिया है, इसी बेंडिंग को मेयांडरिंग कहते हैं। और टाइम के साथ ये बेंड इतना बड़ा हो जाता है कि फाइनली ये दोनों एक दूसरे में मिल जाते हैं और नदी अपना रास्ता बदल लेती है। जो पुराना वाला लूप था ना, उसको नदी छोड़ देती है, वो एक झील के रूप में बन जाता है। इसी झील को ऑक्सबो लेक कहते हैं, क्योंकि इसका शेप देखिए, गाय के जो खुर है, जो इसका पाँव खुर है, उसके जैसा इसका शेप होता है, इसीलिए इसको ऑक्सबो लेक्स कहते हैं। इसके अलावा ग्लेशियल लेक्स आपने सुना होगा, हिमानी झीलों के बारे में। ये ग्लेशियर के पिघलने से, ग्लेशियर के पिघलने से जो ज़मीन धसी हुई है, वहाँ पर ये पानी जो इकट्ठा होता है, इसके कारण जो झील का निर्माण होता है, इसे ग्लेशियल लेक्स कहते हैं। इसके अलावा आप क्रेटर लेक्स के बारे में भी पढ़ेंगे। ये ज़्यादातर तब बनती हैं जब ज्वालामुखी जिस क्षेत्र में विस्फोट होता है, जहाँ से ज्वालामुखी निकलता है, और कई सालों के बाद जब वहाँ से ज्वालामुखी निकलना बंद हो जाए और कुछ टाइम बाद उस पर जब पानी भर जाता है, तो इस टाइप के लेक्स को क्रेटर लेक्स भी बोल देते हैं। क्रेटर का मीनिंग अगर आपसे पूछा जाए तो इसका मीनिंग भी होता है गड्ढा। ऐसे ही जब उल्का पिंड पृथ्वी से जब टकराती हैं तो इसके कारण पृथ्वी के सतह पर जो गड्ढे पड़ जाते हैं, उनमें भी कई समय बाद जब पानी भर जाता है और एक लेक्स का निर्माण हो जाता है, उनको भी इसी कैटेगरी में रख दिया जाता है। हालांकि उन्हें मेटेरोइड लेक्स भी बोल दिया जाता है या उल्का पिंडीय लेक्स भी बोल दिया जाता है। Maharashtra में एक पाई जाती है लोनर लेक, वो सब पढ़ने वाले हैं हम जब स्टेट वाइज सभी झीलों को हम पढ़ेंगे। तो ये ये टाइप्स की झीलें आपको देखने को मिलेंगी। प्यारे बच्चों, इससे पहले आपने पढ़ा भारत में किस टाइप की लेक्स पाई जाती हैं, उनके क्लासिफिकेशन को पढ़ा। और अभी भारत के अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट लेक्स हैं ना, उनको पहले डिस्कस कर लेते हैं और इसके बाद हर स्टेट में कौन-कौन सी इम्पोर्टेंट लेक्स है वो हम देखेंगे। तो चलिए, सबसे बड़ी साल्ट वाटर लेक्स पूछा जाएगा आपसे, तो आप बताएंगे Chilika Lake. भारत की सबसे बड़ी जो खारे पानी की झील है वो चिल्का झील है। यह एक लैगून झील है, उड़ीसा के अंदर ये पाई जाती है। ये एक रामसर साइट भी है, 1981 में इसको रामसर साइट में घोषित किया गया था। इसका जो मैक्सिमम सरफेस एरिया है ना, वो 1100 किलोमीटर स्क्वायर तक जाता है जब पूरा पानी इसमें भर जाता है। हमारी इंडियन नेवी का ट्रेनिंग सेंटर भी यहाँ पर है। और याद रखिए, यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी घोषित किया गया है ये Chilika Lake को। इसके अलावा ये ब्रैकिश वाटर लेक भी है, मतलब ऐसी लेक है इसमें ज़्यादातर तो खारा पानी है लेकिन कुछ मीठा पानी भी है इसमें, मतलब कुछ ताज़ा पानी भी है जो मुख्य तौर पर दो नदियों के द्वारा लाया जाता है, एक दाया नदी और एक भार्गवी नदी।
इसके बाद भारत की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक कौन सी है? तो वुल्लर लेक है, जम्मू कश्मीर के अंदर है ये। जम्मू कश्मीर के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट है बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पर ये लेक पाई जाती है वुल्लर लेक। मैक्सिमम एरिया इसका देखेंगे जब पूरा भर जाता है पानी इसमें तो 189 किलोमीटर स्क्वायर के आसपास जाता है। ये डाटा आपको याद नहीं रखना है, हालांकि ये विकीपीडिया से लिया गया है डाटा, बस ये आपको अनुमान लगाने के लिए दिया गया कि साइज कितना कितना इनका हो सकता है। वुल्लर झील की खासियत ये भी है, ये भी एक रामसर साइट है जो टेक्टोनिक एक्टिविटी के कारण इस झील का भी निर्माण हुआ है। प्लेटो के मूवमेंट से ये वाला जो इलाका है नीचे धंस गया था और आगे चलकर झेलम नदी के कारण इसमें पानी भर गया, तो झेलम नदी के रास्ते में ये झील पड़ती है वुलर लेक। तो सबसे बड़ी मीठे पानी की लेक, सबसे बड़ी भारत की खारे पानी की झील आपको क्लियर हो गया होगा। अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि सबसे बड़ी झील कौन सी है भारत की, ना खारा ना मीठा, कोई भी डिस्कस नहीं किया गया, तो आप आंख बंद करके चिल्का लेक के बारे में बता देंगे, क्योंकि चिल्का लेक का मैक्सिमम एरिया देखेंगे लगभग 1100 किलोमीटर स्क्वायर तक चला जाता है। इसके बाद पूछा जाए longest lake of India, Bharat की सबसे लंबी लेक कौन सी है? तो Vembanad Lake है जो Kerala के अंदर है। इसकी लंबाई लगभग 96.5 किलोमीटर है और ये भी एक रामसर साइट है। 2002 में इसको रामसर साइट में इंक्लूड किया गया था। और यहीं पर बोट रेसिंग होती है। इस रेस का नाम है नेहरू ट्रॉफी बोट रेस। ये प्रतियोगिता करवाई जाती है हर साल लगभग अगस्त सितंबर के महीने में। और वेलिंगडन आइलैंड आपने सुना होगा, वो भी यहीं पर है। तो पूछा जाएगा इंडिया की लॉन्गेस्ट लेक, तो वेम्बनाड आप बताएंगे। अगर ऐसा पूछा जाएगा Kerala की सबसे बड़ी लेक कौन सी है, लार्जेस्ट लेक ऑफ Kerala, तो भी वेम्बनाड ही आंसर होगा। इसके बाद प्यारे बच्चों highest lake of India, Bharat की सबसे ऊंची लेक कौन सी है? तो सिक्किम के अंदर है चोलामू लेक। लगभग समुद्र तल से 5100 मीटर इसकी हाइट है। और तीस्ता नदी जानते होंगे, तीस्ता नदी का उद्गम इसी के पास से हुआ है, जो आगे चलकर ब्रह्मपुत्र नदी में मिल जाती है। तो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है तीस्ता। अब नॉर्थ ईस्ट की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है? तो लोकटक लेक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मणिपुर राज्य के अंदर एक झील है लोकटक, ये भी एक रामसर साइट है, 1990 में इसको इंक्लूड किया गया था। इस लोकटक लेक के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है ना, यहाँ पर एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है केबुल लामजाओ। ये दुनिया का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। ये नेशनल पार्क लोकटक झील के अंदर है, ऐसा लग रहा है कि फ्लोट कर रहा है झील के ऊपर। इस नेशनल पार्क का नाम केबुल लामजाओ याद रखेंगे।
अब लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक कौन सी है या मैन मेड लेक कौन सी है जो भारत की सबसे बड़ी है? तो गोविंद वल्लभ पंत सागर। रिहंद नदी है ना, तो रिहंद नदी के ऊपर एक डैम बनाया गया है, रिहंद डैम। उत्तर प्रदेश में एक जिला है सोनभद्र, वहीं पर यह डैम बनाया गया है और उसी डैम के कारण इस रिजर्वायर का निर्माण हुआ है, इस झील का निर्माण हुआ है। इस झील का नाम है गोविंद वल्लभ पंत सागर। गोविंद वल्लभ पंत के बारे में तो जानते हैं, उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे ये। हालांकि जो झील है ये मध्य प्रदेश के बॉर्डर के पास है, तो उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश बॉर्डर के पास है। अब एक और इम्पोर्टेंट प्रश्न पूछा जाता है। अभी तो आपसे मैंने पूछा था कि लार्जेस्ट साल्ट वाटर लेक, तो Chilika Lake आपने बताया था। अगर ऐसा प्रश्न आए largest inland salt water lake कौन सी है इंडिया की, या सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील कौन सी है, तो सांबर झील बताएंगे। मतलब सबसे बड़ी भारत की वो खारे पानी की झील बताइए जो पूरी तरीके से ज़मीन से घिरी हुई हो, तो वो सांबर झील है राजस्थान के अंदर। ये भी एक रामसर साइट है, 1990 में इसको इंक्लूड किया गया था। और भारत में सबसे अधिक खारे पानी की झील भी यही है, सांभर झील, याद रखेंगे। हालांकि इसका सरफेस एरिया अब कम हो गया है, लेकिन एक टाइम ऐसा था कि सबसे बड़ी खारे पानी की झील पूछा जाता तो यही आप बताते, लेकिन अब इसका जो एरिया है वो कम हो चुका है, तो इसलिए चिल्का पहले नंबर पर आप सोचेंगे। अगर पूछा जाएगा प्यारे बच्चों, भारत की सबसे गहरी झील कौन सी है, डीपेस्ट लेक ऑफ इंडिया कौन सी है, तो मानसबल है। जम्मू कश्मीर के अंदर एक झील है, इसका नाम है मानसबल, लगभग तेरह मीटर वो गहरा है। तो अभी जितनी इंपॉर्टेंट लेक्स थी, बहुत इंपॉर्टेंट, वो मैंने आपको बताई। इसके बाद हर स्टेट में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट लेक्स एक सूची बनाकर बताऊंगा और उनकी खासियत क्या है वो भी बताऊंगा। प्यारे बच्चों, अब स्टेट वाइज हम जितने भी इंपॉर्टेंट लेक्स हैं वो देखते हैं। सबसे पहले जो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर है, इसमें छः झीलों के बारे में हमें पढ़ना है। सबसे पहले वुल्लर लेक, जो हम जानते ही हैं, पहले पढ़ चुके हैं, largest fresh water lake of India है। दूसरा डल झील श्रीनगर में है और पूरे जम्मू कश्मीर की दूसरी सबसे बड़ी झील ये भी है। इंटरेस्टिंग चीज़ इसके बारे में है कि एक यहाँ पर फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस बनाया गया है, तो वो पोस्ट ऑफिस जो है वो तैर रहा है इसी झील में। और इसके अलावा डल लेक के अंदर एक मार्केट लगती है जिसे फ्लोटिंग मार्केट कहते हैं। जो नाव है उसी पे दुकानें सजती हैं, वहीं पूरी मार्केट मंडी लग जाती है। इसके बाद मानसबल लेक, ये डीपेस्ट लेक ऑफ इंडिया है, भारत की सबसे गहरी लेक है ये। तेरह मीटर इसकी गहराई है लगभग, अगर फीट में देखेंगे तो फोर्टी थ्री फीट लगभग इसकी गहराई है। फिर मानसर लेक, ये भी एक फ्रेश वाटर लेक है, इसे रामसर वेटलैंड में इंक्लूड किया गया है दो हज़ार पाँच में।
इसके बाद शेषनाग लेक। शेषनाग लेक याद रखिए हिंदू धर्म के लिए तो बहुत पवित्र झील मानी जाती है। इसके बाद लास्ट में निगीन लेक, लेकिन ज़्यादातर ये नागिन लेक के नाम से फेमस है। ये डल झील से छः किलोमीटर की दूरी पर है, लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि ये डल झील से जुड़ी हुई है, एक पतले स्ट्रेट के द्वारा डल झील के साथ ये जुड़ी हुई है। इसके बाद लद्दाख के अंदर दो लेक्स हैं जो आपको याद रखनी है। पहली पेंगोंग सो लेक, ये इंडिया में भी है और चाइना में भी है, मतलब 40 परसेंट इसका पार्ट इंडिया में है और लगभग 60 परसेंट पार्ट ये तिब्बत के अंदर है जो चाइना के कंट्रोल में है। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है, इसका जो पूर्वी भाग है, ईस्टर्न जो पार्ट है वो फ्रेश वाटर है और जो पश्चिमी भाग है इसका पानी का वो साल्ट वाटर है। समुद्र तल से इसकी हाइट बयालीस सौ मीटर आसपास है। इसके बाद दूसरी जो लेक आपको याद रखनी है, सो मोरीरी लेक इसका नाम है। लेक मोरीरी इसको बोलते हैं या माउंटेन लेक भी इसी को बोलते हैं। ये साल्ट वाटर लेक है। समुद्र तल से इसकी हाइट 4522 मीटर है। याद रखिए ये भी एक रामसर वेटलैंड साइट है जो 2003 में इंक्लूड की गई थी। तो इस प्रकार जम्मू कश्मीर और लद्दाख में जितनी लेक्स इंपॉर्टेंट है वो आप याद रखिएगा। प्यारे बच्चों, हिमाचल प्रदेश में जितनी इंपॉर्टेंट लेक्स है वो देखते हैं। सबसे पहले सूरज ताल लेक, हिमाचल प्रदेश में एक डिस्ट्रिक्ट है लाहौल स्पीति, इसी डिस्ट्रिक्ट में ये सूरज ताल लेक है। समुद्र तल से इसकी हाइट चार हज़ार आठ सौ तिरासी मीटर के आसपास है। बारालाचा माउंटेन पास इसी लेक के पास है। भागा नदी जो थी उसका उद्गम यहीं से होता है सूरज ताल लेक से, और ये भागा नदी वही है जो तांडी के पास चंद्रा नदी में मिल जाती है और दोनों नदियों का जो संगम होता है और ये आगे चलकर चंद्रभागा नदी के नाम से जानी जाती है। चंद्रभागा नदी कोई और नहीं, चेनाब नदी ही है। चेनाब नदी को पढ़ाते समय भी इसका जिक्र आया था। तो सूरज ताल लेक के बारे में इतनी चीज़ें याद रखिए। इसके बाद चंद्रताल लेक, ये भी लाहौल एंड स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। चंद्रा नदी का उद्गम इसी लेक से होता है और ये चंद्रा नदी हमने अभी बताया आपको तांडी के पास भागा में मिलती है और ये दोनों नदियां मिलकर चंद्रभागा नदी बनाती है जो चिनाब का ही नाम है। चंद्रताल लेक के बारे में इंटरेस्टिंग चीज़ ये है, ये भी एक रामसर वेटलैंड साइट है। भारत में जितनी भी रामसर वेटलैंड साइट है ये सब आपको पढ़ाया जाएगा आगे आने वाले चैप्टर में, तो आप टेंशन मत लीजिए। इसके बाद धनकर लेक, ये भी लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। इसके बाद चौथा बहुत इंपॉर्टेंट लेक है नाको लेक, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में बच्चों पड़ता है। चार बुद्धिस्ट टेम्पल इसी लेक के आसपास हैं, तो बुद्ध धर्म के लिए ये लेक बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है।
और पांचवा, एक artificial lake Maharana Pratap Sagar reservoir या महाराणा प्रताप सागर लेक है। इसे पोंग लेक भी कहते हैं। ब्यास नदी है ना, ब्यास नदी के ऊपर एक डैम बनाया गया है जिसे पोंग डैम या महाराणा प्रताप सागर डैम कहते हैं। और इसी डैम के कारण एक आर्टिफिशियल लेक का निर्माण हो गया है। इस लेक को भी महाराणा प्रताप सागर रिजर्वॉयर या पोंग लेक कह देते हैं। ये भी प्यारे बच्चों रामसर वेटलैंड में इंक्लूड किया गया है और ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है हिमाचल प्रदेश के। इसके बाद प्यारे बच्चों गोविंद सागर लेक या गोविंद सागर रिजर्वॉयर हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में ये रिजर्वॉयर है, ये लेक है। सतलुज नदी के ऊपर एक डैम बनाया गया है, बहुत ही फेमस डैम है भाखड़ा डैम। उसी डैम के कारण इस आर्टिफिशियल लेक का निर्माण हुआ है जिसे गोविंद सागर लेक कहा जाता है। ये भाखड़ा डैम हिमाचल प्रदेश के अंदर बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में है। और एक और डैम है आगे चलकर पंजाब वाले क्षेत्र में नंगल डैम। तो भाखड़ा नंगल डैम दोनों एक साथ बोल दिया जाता है, लेकिन दोनों अलग अलग डैम हैं। भाखड़ा डैम तो हिमाचल प्रदेश में है, नंगल डैम पंजाब वाले इलाके में है। इसके बाद आखिरी जो लेक है वो रेणुका लेक है। ये भी एक रामसर साइट है। हिमाचल प्रदेश के सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये लेक है और रेणुका देवी माता का मंदिर यहाँ पर है, उन्हीं के नाम से इस लेक का भी नाम रखा गया है। प्यारे बच्चों, उत्तराखंड के अंदर जितनी महत्वपूर्ण लेक्स हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले तो नैनीताल लेक, एक फ्रेश वाटर नेचुरल लेक है ये। टेक्टोनिक एक्टिविटी के कारण इस लेक का निर्माण हुआ है और ये नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है और ये बहुत फेमस टूरिस्ट प्लेस है। बच्चों याद रखिए, उत्तराखंड में जो नैनीताल ज़िला है यहाँ पर बहुत सारी महत्वपूर्ण झीलें पाई जाती हैं, इसीलिए तो इस नैनीताल डिस्ट्रिक्ट को लेक डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंडिया कह दिया जाता है। इसके बाद सात ताल लेक, नाम से ही पता लग रहा है सात छोटी छोटी झीलों का ये समूह है और ये भी नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। इसके बाद भीमताल लेक, पूरे उत्तराखंड की सबसे बड़ी झील पूछा जाएगा तो भीमताल आप नाम लेंगे। ये भी प्यारे बच्चों नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। महाभारत के जो पांच पांडव थे उनमें से एक भीम थे ना, उन्हीं के नाम से इस झील का नाम रखा गया है। ऐसा कहा जाता है कि भीम जी ने ही इस लेक का निर्माण किया। और इस भीमताल की खासियत ये है कि एक छोटा सा आइलैंड है इसके बीचों बीच, जो आसपास के रहने वाले लोग होंगे वो जानते होंगे यहाँ पर जाने के लिए सौ रुपये का टिकट है आज की डेट में, इस आइलैंड में अगर आप जाना चाह रहे हैं। इसके अलावा एक और लेक है नौकुचिया ताल, ये भी नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। नाम से ही पता लग रहा है, नौ मतलब नाइन, कुचिया मतलब कॉर्नर, नाइन कॉर्नर्स हैं इस लेक के, नौ कॉर्नर हैं।
उसी नाम से इसका नाम रखा गया है नौकुचिया ताल। इसके बाद एक बहुत ही मिस्टीरियस लेक के बारे में बताने वाला हूँ, रूपकुंड लेक। इस लेक को रहस्यमयी लेक कहा जाता है या कंकालों का एक लेक कहा जाता है। मतलब लेक ऑफ स्केल्टन कौन सी है इंडिया की, तो रूपकुंड लेक। उत्तराखंड में एक ज़िला है चमोली, उसी चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये लेक है। इसकी खासियत ये है ना कि 1942 में यहाँ से लगभग 600 से 800 लोगों के कंकाल पाए गए थे और ये रहस्य अभी तक बना हुआ है पूरी तरीके से कि ये जो कंकाल पाए गए थे आखिर क्यों इतने सारे कंकाल इसी जगह पर पाए गए थे। अलग-अलग थ्योरी हैं, कोई थ्योरी कहती है कि महामारी के कारण लोगों की मृत्यु हो गई थी, कोई थ्योरी कहती है कोई आक्रमण हुआ था, तो अभी भी रहस्य बना हुआ है। इसके अलावा एक और लेक है डोडीताल लेक, जो उत्तरकाशी ज़िले के अंदर है, और एक और है देवताल लेक जो गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। तो उत्तराखंड में इतनी लेक्स के बारे में आपको याद होना चाहिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्यारे बच्चों, उत्तर प्रदेश के अंदर दो इम्पोर्टेंट लेक्स हैं जो हमें याद रखनी है। पहला फुल्लर झील, जिसे गोमत ताल भी कहते हैं, उत्तर प्रदेश के पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये झील है। इम्पोर्टेंट चीज़ ये है ना, गोमती नदी का उद्गम यहीं से होता है और गोमती नदी हम जानते ही हैं गंगा की सहायक नदी है। दूसरी इम्पोर्टेंट झील है गोविंद वल्लभ पंत सागर, हालांकि ये रिजर्वॉयर है और भारत का सबसे बड़ा आर्टिफिशियल लेक यही है। रिहंद नदी के ऊपर एक डैम बना हुआ है, रिहंद डैम। उसी डैम के कारण इस रिजर्वॉयर का निर्माण हुआ है जिसका नाम है गोविंद वल्लभ पंत सागर। उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री गोविंद वल्लभ पंत जी, इन्हीं के नाम पर इस रिजर्वॉयर का नाम रखा गया है और यूपी के सोनभद्र ज़िले में है ये। ये रिजर्वॉयर आप देख पा रहे हैं मैप में यूपी और मध्य प्रदेश के बॉर्डर पर है। हरियाणा के अंदर जो इम्पोर्टेंट लेक्स आपको याद रखनी है उनमें पहली है बड़खल लेक। ये फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट में है। ये सूख रही है, ये तेज़ी से सूख रही है क्योंकि इसके आसपास इलीगल माइनिंग की जा रही है, इसी कारण से ये तेज़ी से सूख रही है। दूसरी लेक है प्यारे बच्चों ब्लू बर्ड लेक, ये हिसार डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। इसके बाद ब्रह्म सरोवर लेक कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, हिंदू धर्म के लिए बहुत ही पवित्र लेक है ये। उसके बाद दमदमा लेक गुरुग्राम डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, अरावली पर्वत श्रेणी से ये घिरा हुआ है। इसका निर्माण ब्रिटिश सरकार के द्वारा रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए किया गया था। उसके बाद कर्ण लेक, ये करनाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। और आखिरी में तिलियार लेक, ये रोहतक डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। तो इतनी लेक्स आपको उत्तर प्रदेश और हरियाणा में याद रखनी है। प्यारे बच्चों, राजस्थान के अंदर जितनी महत्वपूर्ण झीलें हैं वो देखते हैं हम, लेकिन उससे पहले ये याद रखिए राजस्थान का जो उदयपुर है ना, इसी को झीलों का शहर कहा जाता है।
चलिए झीलों की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहली झील जो याद रखनी है सांभर झील है। याद रखिए भारत की सबसे बड़ी इनलैंड साल्ट वाटर लेक है ये, मतलब भारत की सबसे बड़ी वो खारे पानी की झील है जो चारों ओर से ज़मीन से घिरी हुई हो। ये जयपुर के अंदर है। बड़े पैमाने पर नमक का उत्पादन यहाँ से होता है। याद रखिए ये रामसर वेटलैंड साइट भी है। इसके बाद दूसरी जो लेक है वो पिछोला लेक है। ये आर्टिफिशियल लेक है, उदयपुर के अंदर है ये। इसके बाद राजसमंद लेक, ये भी एक आर्टिफिशियल लेक है, राजसमंद डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि सेवनटीन सेंचुरी में मेवाड़ के एक राजा थे महाराणा राज सिंह, उन्होंने इसे बनवाया था। इसके बाद एक लेक है नक्की लेक, इसको कहते हैं। नेचुरल और आर्टिफिशियल लेक का ये यूनिक कॉम्बिनेशन है। माउंट आबू जिले के अंदर है, अरावली पर्वत श्रेणी से ये घिरा हुआ है, तो इसी कारण से ये एक बहुत ही अच्छा हिल स्टेशन है, टूरिस्ट के लिए बहुत अट्रैक्शन का केंद्र है ये। नेक्स्ट है फतेह सागर लेक, ये उदयपुर के अंदर है, ये भी एक आर्टिफिशियल लेक है। 1678 ईस्वी में महाराणा जयसिंह के द्वारा ये बनवाया गया था। इसके बाद पुष्कर लेक अजमेर के अंदर है। इस पुष्कर लेक की खासियत ये है ना कि हर साल यहाँ मेला लगता है, हिंदू धर्म के लिए तो बहुत ही इम्पोर्टेंट ये लेक है। और ब्रह्मा जी का यहाँ पर एक मंदिर है। इम्पोर्टेंट चीज़ है ना कि पूरे विश्व में एकमात्र ब्रह्मा जी का टेम्पल है, वो कहाँ पर है? इस पुष्कर लेक के पास ही है। इसके बाद बालसमंद लेक जोधपुर के अंदर है ये, और ये भी एक आर्टिफिशियल लेक है। आना सागर लेक, ये भी एक आर्टिफिशियल लेक है, अजमेर के अंदर है। और लास्ट में एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक है ढेबर लेक, भारत की दूसरी सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक यही है। पहली तो हम सब जानते हैं उत्तर प्रदेश में है गोविंद वल्लभ पंत सागर, और दूसरे नंबर पर ये ढेबर लेक है। इतनी लेक आपको राजस्थान के अंदर याद रखनी है। Maharashtra के अंदर तीन इंपॉर्टेंट लेक्स हैं। पहली है लोनार लेक, बहुत इंपॉर्टेंट है। उल्का पिंड के पृथ्वी से टकराने के कारण इसका निर्माण हुआ है। Maharashtra में एक जिला है बुल्ढाना, उसी जिले में ये है। साल्ट और एल्कलाइन वाटर का ये मिश्रण है, तो हम कह सकते हैं ये क्रेटर लेक का एक एग्जाम्पल है। इसके बाद शिवसागर लेक आर्टिफिशियल लेक है, ये सतारा जिले के अंदर है। कोयना नदी के ऊपर एक डैम बना हुआ है, इस डैम का नाम भी कोयना डैम है, उसी के कारण इसका निर्माण हुआ है। और तीसरी है सलीम अली लेक, Maharashtra के औरंगाबाद में है। मुग़ल काल में इसका निर्माण हुआ था और मुग़ल काल में इसी लेक को खिजरी तालाब कहा जाता था।
गुजरात के अंदर तीन इंपॉर्टेंट लेक्स हैं जो याद रखनी है। पहली है नल सरोवर लेक, जो अहमदाबाद ज़िले के अंदर है। 1969 में इसे बर्ड सेंचुरी घोषित किया गया था भारत सरकार के द्वारा। इससे भी इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि ये एक रामसर वेटलैंड साइट है। दूसरी लेक जो आपको याद रखनी है, हमीरसर लेक, आर्टिफिशियल लेक है, गुजरात के भुज के अंदर है। गुजरात के एक शासक हुआ करते थे राव हमीर, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है। और लास्ट में कंकरिया लेक, ये भी एक आर्टिफिशियल लेक है, अहमदाबाद ज़िले के अंदर है। चौदह सौ इक्यावन में कुतुबुद्दीन अहमद शाह सेकंड के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। तो ये तीन इंपॉर्टेंट लेक है गुजरात में जो आपको याद रखनी है। मध्य प्रदेश में दो इंपॉर्टेंट लेक्स हैं। पहली है इंदिरा सागर लेक, नर्मदा नदी के ऊपर एक डैम बना हुआ है, इंदिरा सागर डैम। उसी डैम के कारण इस रिजर्वोयर का निर्माण हुआ है, जिसे इंदिरा सागर रिजर्वोयर या इंदिरा सागर लेक कहा जाता है। मध्य प्रदेश के खांडवा डिस्ट्रिक्ट के अंदर है ये। इसके बाद भोजताल लेक, ये एक आर्टिफिशियल लेक है, मध्य प्रदेश के भोपाल में है। परमार वंश के एक राजा थे, राजा भोज, उन्हीं के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। बिहार की जो सबसे इंपॉर्टेंट लेक है कांवर लेक, ये एक ऑक्सबो लेक का एग्जाम्पल है। एशिया की लार्जेस्ट ऑक्सबो लेक है, या कहा जाए गोखुर लेक है। बूढ़ी गंडक नदी की मियंडरिंग के कारण इसका निर्माण हुआ है। बिहार के बेगूसराय जिले के अंदर है। ये एक रामसर साइट है। इसके अलावा ये एक बर्ड सेंचुरी है। उड़ीसा के अंदर भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का लेक है। एक भारत की सबसे बड़ी जो खारे पानी की झील है वो चिल्का झील है। यह एक लैगून झील है, उड़ीसा के अंदर ये पाई जाती है। ये एक रामसर साइट भी है। 1981 में इसको रामसर साइट में घोषित किया गया था। इसका जो मैक्सिमम सरफेस एरिया है ना वो 1100 किलोमीटर स्क्वायर तक जाता है, जब पूरा पानी इसमें भर जाता है। हमारी इंडियन नेवी का ट्रेनिंग सेंटर भी यहाँ पर है। और याद रखिए यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी घोषित किया गया है ये चिल्का लेक को। इसके अलावा ये ब्रैकिश वाटर लेक भी है, मतलब ऐसी लेक है इसमें ज़्यादातर तो खारा पानी है लेकिन कुछ मीठा पानी भी है इसमें, मतलब कुछ ताज़ा पानी भी है जो मुख्य तौर पर दो नदियों के द्वारा लाया जाता है, एक दाया नदी और एक भार्गवी नदी। अब नॉर्थ ईस्ट में जो बहुत इंपॉर्टेंट लेक्स हैं उन्हें देखते हैं। सबसे पहले चलते हैं सिक्किम के अंदर। सिक्किम में जो पहली लेक आपको याद रखनी है चोलामू लेक।
इंडिया की हाईएस्ट लेक है, समुद्र तल से इक्यावन सौ मीटर इसकी हाइट है। सिक्किम के अंदर दूसरी इंपॉर्टेंट लेक जो आपको याद रखनी है सोंगमो लेक। ये एक ग्लेशियल लेक है, सर्दियों में बर्फ़ से ढकी रहती है। इसके बाद चलते हैं आसाम के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स को देखते हैं हम। चंदुब्बी लेक अट्ठारह में एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक आया था, उसी के कारण इसका निर्माण हुआ है। और दीपोर लेक, ये भी आसाम की एक इम्पोर्टेंट लेक है। हाफलोंग लेक, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक है, हिल स्टेशन है, टूरिज्म के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मणिपुर के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट लेक है लोकटक लेक, ये एक फ्रेश वाटर लेक है। इसी के बीचों बीच एक नेशनल पार्क है, इस नेशनल पार्क का नाम है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। दुनिया में एकमात्र ऐसा नेशनल पार्क है जो फ्लोट कर रहा है, तो only floating park in world यही है। मिजोरम के अंदर एक इम्पोर्टेंट लेक है तमदिल रिजर्वॉयर, ये एक आर्टिफिशियल है, तमदिल लेक बोल दिया जाए या तमदिल रिजर्वॉयर। मेघालय के अंदर ऐसे ही एक आर्टिफिशियल लेक है उमियम लेक। उमियम नदी के ऊपर एक डैम बनाया गया है, उसी के कारण इस रिजर्वॉयर का निर्माण हुआ है। तो नॉर्थ ईस्ट में ये इंपॉर्टेंट लेक्स आपको याद रखनी है। तेलंगाना के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक है हुसैन सागर लेक, ये एक आर्टिफिशियल लेक है। पंद्रह में एक शासक थे इब्राहिम कुली कुतुब शाह, उन्होंने इसको बनाया था। और ये जो लेक है हैदराबाद के अंदर है, मूसी नदी के कारण इसमें पानी आता है। इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि उन्नीस सौ बानवे में भगवान बुद्ध की प्रतिमा इसके बीचों बीच बनाई गई है। आंध्र प्रदेश में दो इम्पोर्टेंट लेक जो हमें याद करनी है, पहली है पुलिकट लेक, भारत की सेकेंड लार्जेस्ट लैगून लेक है। पहली तो हम जानते हैं चिल्का लेक है, और ये मुख्य तौर पर पुलिकट लेक आंध्र प्रदेश के तिरुपति डिस्ट्रिक्ट में है और मैप में आप देख सकते हैं तमिलनाडु के साथ सटा हुआ है ये। और इम्पोर्टेंट चीज़ ये है पुलिकट लेक की कि इसके बीच में एक आइलैंड है श्री हरिकोटा आइलैंड, और इस श्री हरिकोटा आइलैंड पर ही तो इसरो का सतीश धवन स्पेस सेंटर है। उसके बाद कोलेरू लेक जो बहुत इंपॉर्टेंट एक फ्रेश वाटर लेक है, गोदावरी डेल्टा और कृष्णा डेल्टा के बीचों बीच ये लेक पाई जाती है और ये एक रामसर वेटलैंड साइट है। अब कर्नाटक के अंदर इंपॉर्टेंट लेक्स को देखते हैं। सबसे पहली लेक है उलसूर लेक, बेंगलोर के अंदर है। उसके बाद बेलांदूर लेक, ये भी बेंगलुरु के अंदर है। अगरा लेक, ये भी बेंगलुरु के अंदर है। और उसके बाद कुकरहल्ली लेक, ये मैसूर के अंदर है। तो ये चार इंपॉर्टेंट लेक्स हैं कर्नाटक के अंदर जो याद रखनी है। तमिलनाडु के अंदर जो इंपॉर्टेंट लेक्स हैं उन्हें देखते हैं। सबसे पहले है चेम्बरम बाककम, इसे चोल वंश के एक शासक थे राजेंद्र प्रथम, उन्होंने बनवाया था।
दूसरी लेक है कलीवेली लेक, ये एक लैगून लेक है। और तीसरी है ऊटी लेक, एक आर्टिफिशियल लेक है ये। और चौथी है कोडाई कनाल लेक, ये एक आर्टिफिशियल लेक है। तो ये चार इंपॉर्टेंट लेक तमिलनाडु में याद रखिए। केरल में जो इंपॉर्टेंट लेक है वो देखते हैं। पहली है Vellayani lake, fresh water lake है ये। दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक मैं आपको बताने जा रहा हूँ, Vembanad Lake. पूछा जाए longest lake of India, भारत की सबसे लंबी लेक कौन सी है, तो Vembanad Lake है जो केरल के अंदर है। इसकी लंबाई लगभग 96.5 किलोमीटर है और ये भी एक रामसर साइट है। 2002 में इसको रामसर साइट में इंक्लूड किया गया था। और यहीं पर बोट रेसिंग होती है। इस रेस का नाम है नेहरू ट्रॉफी बोट रेस। ये प्रतियोगिता करवाई जाती है हर साल लगभग अगस्त सितंबर के महीने में। और वेलिंगडन आइलैंड आपने सुना होगा, वो भी यहीं पर है। तो पूछा जाएगा इंडिया की लॉन्गेस्ट लेक, तो वेम्बनाड आप बताएंगे। अगर ऐसा पूछा जाएगा केरल की सबसे बड़ी लेक कौन सी है, लार्जेस्ट लेक ऑफ केरल, तो भी वेम्बनाड ही आंसर होगा। तीसरी है सस्थम कोट्टा, ये एक रामसर वेटलैंड है। और चौथी है अष्टमुडी लेक, ये भी एक रामसर वेटलैंड है। और पांचवी पेरियार लेक। पेरियार नदी तो आपने सुनी होगी ना, तो पेरियार नदी के कारण ही इसमें पानी आता है और ये आर्टिफिशियल लेक है और उसी नदी के नाम पर इस लेक का भी नाम रख दिया गया है। तो इतनी इंपॉर्टेंट लेक्स आपको याद होनी चाहिए।